हेलो एवरीवन, नमस्कार। स्वागत है आपका MLT Education Point पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप सभी स्वस्थ हैं। तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं आपके excretory System के बारे में, जिसमें nephron हमारा रिमेनिंग है। सो आज की क्लास में हम समझने वाले हैं आपके nephron के स्ट्रक्चर के बारे में कि nephron का स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसके अंदर कौन-कौन से पार्ट होते हैं और kidney के Function क्या-क्या होते हैं। तो अभी हमारा excretory System चल रहा है। सो excretory System में हम एक पार्ट पूरा कवर कर चुके हैं, जिसमें हमने kidney के बारे में समझा कि kidney का क्या रोल होता है, उसका स्ट्रक्चर क्या होता है, उसके एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर्स, इन सभी के बारे में डिटेल में हमने बहुत ही अच्छे से कवर किया। तो आज के इस पार्ट को कंटिन्यू करते हैं और आज हम समझने वाले हैं आपके kidney के इंटरनल स्ट्रक्चर को। अब बाहरी स्ट्रक्चर तो हमने समझ लिया, उसके अंदर हमें जाना पड़ेगा जहां पर उसका मेन Function जो है वो स्टार्ट होता है। तो चलिए समझते हैं nephron के बारे में कि nephron का स्ट्रक्चर क्या होता है, कहाँ पर nephron आपकी kidney में प्रेजेंट होता है, कितने टाइप्स का होता है, उन सभी के बारे में समझेंगे। देखिए nephron की बात की जाए तो nephron क्या है आप सभी जानते हैं। एक बेसिक लाइन nephron के बारे में कि इसको स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट कहा जाता है। स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट कहा जाता है kidney की, unit of kidney, structural and functional unit of kidney. क्योंकि kidney का मेन रोल क्या होता है, आपकी बॉडी से वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करना। तो ये सारी चीजें, ये जो प्रोसेस होती है, क्योंकि ये वेस्ट प्रोडक्ट रिमूव होता है तो यूरिन का फॉर्मेशन होता है। सो ये पूरी प्रोसेस होती किसके अंदर है, आपके nephron के अंदर होती है। तो इसका स्ट्रक्चर जब तक आप नहीं समझोगे तब तक इसका काम नहीं आपको समझ आएगा। तो पहले स्ट्रक्चर को समझिए और इससे भी पहले आपको kidney के बारे में जानना पड़ेगा कि kidney कहाँ पर होती है, लोकेशन क्या होती है, स्ट्रक्चर क्या होता है, एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर क्या होता है, तब जाके आपको nephron के बारे में समझ में आएगा। ठीक है, तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि कोई भी पार्ट, हम जब कोई भी क्लास पार्ट में पढ़ते हैं तो सभी पार्ट को आप अच्छे से पढ़ा कीजिए, क्योंकि हर टॉपिक जो है वो एक दूसरे से रिलेटेड होता है। ठीक है, तो चलिए nephron स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमने देखा कि nephron को स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट कहा जाता है आपकी kidney की, क्योंकि जब ब्लड आपकी kidney के अंदर आता है फिल्टर होने के लिए, तो फिल्टर होगा तभी तो यूरिन का फॉर्मेशन होगा, तभी तो आपकी बॉडी से सभी टॉक्सिन्स को रिमूव किया जाएगा, ड्रग्स को रिमूव किया जाएगा, मेटाबॉलिक एक्टिविटी के समय बने वेस्ट प्रोडक्ट जो नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट है उनको बॉडी से रिमूव किया जाएगा। तो nephron का काम क्या हो गया, फिल्ट्रेशंस का, रीअब्जॉर्प्शन का, सिक्रीशन का, ये सारा काम आपके nephron के अंदर होता है। और nephron कितने होते हैं, तो ईच kidney.
एक kidney में कितने Nephron होंगे? इस kidney की अगर हम बात करें तो मिलियंस ऑफ नेफ्रॉन्स होते हैं, अप्रोक्स 1 मिलियन या फिर 1.3 मिलियन भी आपको किसी किसी बुक में दिखा हुआ मिलेगा। तो 1 मिलियन जो है वो एक kidney के अंदर Nephron की मात्रा संख्या होती है। अब kidney इतनी से छोटी है और उसके अंदर 1 मिलियन नेफ्रॉन्स कैसे अरेंजमेंट इनका होगा वो ऊपर वाला ही जानता है, ठीक है। तो देखिए इस kidney में 1 मिलियन Nephron होते हैं, बट अगर हम देखें कि एज के अकॉर्डिंग, तो एज के अकॉर्डिंग ये जो Nephron की संख्या है वो धीरे-धीरे कम होती जाती है। कौन सी एज? तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं अप्रोक्सीमेटली 45 टू 45 टू 50 ईयर, 40 से 50 साल के बाद में आपकी जो Nephron की संख्या है वो कम होती जाती है। और कितनी कम होती है यहाँ पर आप देख सकते हैं, number of nephron decrease, number of nephron decrease कितनी कम होती है भैया? अप्रोक्स 1% पर ईयर आप कर सकते हैं। 1% तो पर ईयर जो है वो 45 से 50 साल के बाद डिक्रीज होना शुरू हो जाती है। तो kidney को हेल्थी, हेल्दी रखना हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। अगर kidney हमारी अच्छी है मतलब आपकी बॉडी के बहुत सारे फंक्शंस तो वैसे ही अच्छे से काम करेंगे, क्योंकि अगर kidney ने अच्छे से काम नहीं किया तो जो वेस्ट प्रोडक्ट बन रहे हैं वो हमारी बॉडी में एक्यूमुलेट होने लग जाएंगे और उनके कारण कोई सारी बीमारियां आपके ऊपर हावी होने लग जाती है, ठीक है। तो kidney को स्वस्थ रखना बहुत ही जरूरी है अगर हमें स्वस्थ रखना है तो। तो चलिए ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन हो गई है आपके Nephron के बारे में। अब देखिए आगे बढ़ते हैं कि Nephron का स्ट्रक्चर कैसा होता है, Nephron के बारे में हमें क्या-क्या जानना है। तो मेनली आप Nephron के बारे में समझेंगे तो चलिए मैं आगे की स्लाइड में ही ले लेती हूँ कि ये आपका Nephron का स्ट्रक्चर होता है और ये इस kidney के अंदर आपका Nephron प्रेजेंट होता है। हमने समझा कि kidney के स्ट्रक्चर की बात करें तो kidney में हमने देखा कि आपकी kidney यहाँ से देखिए ये कुछ इस तरीके से बीन शेप स्ट्रक्चर आपकी kidney का होता है, जहां से आपका ये वाला जो पार्ट है जहां से रीनल आर्टरी आ रही होती है, रीनल वेन भी आ रही होती है, और यहाँ पर आप अंदर की तरफ चलेंगे तो ये बाहर वाला भाग जिसको हमने कॉर्टेक्स कहा और ये अंदर वाला भाग जिसको हमने मेड्यूला कहा, जिसमें पिरामिड्स प्रेजेंट होते हैं, और इसी कॉर्टेक्स और मेड्यूला में आपके मिलियंस ऑफ Nephron प्रेजेंट होते हैं। अब अगर आप सिंगल Nephron का स्ट्रक्चर बनाकर देखेंगे तो कुछ इस तरीके का होता है। अब जब तक हम इस स्ट्रक्चर को बनाएंगे नहीं, समझेंगे कैसे, तो उसके लिए हमें स्ट्रक्चर को बनाना पड़ेगा, तभी जाकर आपको समझ में आएगा। तो चलिए Nephron का स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो हम एक फ्लो चार्ट बनाएंगे, बट फ्लो चार्ट बनाने से पहले हम इसका डायग्राम बनाएंगे। तो पहले मैं यहाँ पर दो चीजें आपके लिए लिख देती हूँ कि हम पढ़ेंगे क्या-क्या। तो structure of nephron में आपको दो चीजें पढ़नी है।
उसमें आपका पूरा Nephron का स्ट्रक्चर कवर हो जाएगा। एक आ जाता है आपका रीनल, एक मिनट, रीनल कार्पसल्स, रीनल कार्पसल्स, और एक आ जाता है आपका रीनल ट्यूबुल्स। तो ये हम फ्लो चार्ट बनाएंगे। इस फ्लो चार्ट को हम बाद में कंप्लीट करेंगे, फिलहाल पहले हम Nephron का स्ट्रक्चर बनाकर समझते हैं, तभी आप इस फ्लो चार्ट को अच्छे से समझ पाएंगे और अच्छे से बना पाएंगे। तो आप structure of nephron को बनाइए सबसे पहले, then फिर हम इस फ्लो चार्ट को कंप्लीट करेंगे। सो दो चीजें हमने देखी है, एक रीनल कार्पसल्स और एक रीनल ट्यूब्यूल। तो रीनल कार्पसल्स में आप देखेंगे कहाँ से आपकी Nephron की शुरुआत होती है। तो यहाँ पर आप मेरे साथ साथ स्ट्रक्चर बनाएंगे, चाहे तो मेरे साथ बना सकते हैं, चाहे तो बाद में भी बना सकते हैं, आपको जैसा ठीक लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं, पर डायग्राम हमें बनाना जरूर है, ठीक है। बिना डायग्राम के हमारा काम नहीं चलना है, क्योंकि देखो बुक में आपको लिखी हुई चीजें मिल जाएगी, बट आपको समझना तो पड़ेगा, और समझने के लिए अगर डायग्रामेटिकली आप समझेंगे तो बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। हाँ, बाकी तो हम आपके सारे डाउट क्लियर कर देंगे, कोई भी डाउट आपको Nephron से लेकर नहीं बचेगा, ठीक है। बस आप पूरा अपना ध्यान यहीं पर रखना। पहले फिलहाल हम इस स्ट्रक्चर को बनाते हैं, देन फिर हम इसकी लेबलिंग करेंगे। ये डायग्राम जो है आपको थोड़ा सा डिफरेंट में मिलेगा, किसी बुक में किसी फोटो में आप देखेंगे तो कुछ Nephron आपको इस तरीके से सीधे बने हुए मिलेंगे, या हमने आपके समझने के हिसाब से इस तरीके से बनाया है ताकि आपको कोई भी डाउट ना बचे, क्लियरली अच्छे से। ओके, क्लियर है। ये आपका Nephron का स्ट्रक्चर बनकर तैयार है। ऐसा Nephron होता है जो एक मिलियन नेफ्रॉन्स आपकी kidney के अंदर प्रेजेंट होते हैं, उसमें से अगर हम एक Nephron को बनाकर देखते हैं तो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर आपके Nephron का होता है। तो यहाँ पर आप देखिए दो चीजें हमने पढ़ी, एक आपका रीनल कार्पसल्स और एक है आपका रीनल ट्यूब्यूल्स। तो हम पहले रीनल कार्पसल्स को कवर करते हैं, देन फिर हम रीनल ट्यूब्यूल की ओर चलेंगे। रीनल कार्पसल्स को देखते हैं। देखिए रीनल कार्पसल्स में आपकी दो चीजें आती है।
एक आता है आपका ग्लोमेरुलस और एक आता है आपका बॉमन कैप्सूल्स। तो ग्लोमेरुलस किसे कहते हैं? देखिए यहाँ से आपकी जो आर्टरी है वो इंटर होती है। हमने देखा कि kidney होती है, आपकी kidney के स्ट्रक्चर में जो हाइलम वाला पार्ट होता है, इस हाइलम वाले पार्ट से देखिए मैं यहाँ पर आपको स्ट्रक्चर में बताती हूँ, ये हाइलम वाला पार्ट है जहाँ से रीनल आर्टरी जो है वो इंटर होती है। ये रीनल आर्टरी आगे जाके फर्दर सब डिवाइड होती है। ये रीनल आर्टरी आगे जाएगी, आपके पिरामिड्स की इधर जाएगी और फिर आपके कॉर्टेक्स में इसकी बहुत सारी ब्रांचेस बन जाती है। तो जब आर्टरी की हम बात करें स्मॉलर ब्रांच की, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम आर्टरियोल्स कहते हैं। तो इस Nephron के अंदर जो ब्लड लेकर आ रही है उसको हम कहते हैं अफेरेंट आर्टरियोल्स। क्या कहेंगे? अफेरेंट आर्टरियोल्स, अफेरेंट। देखो अब एक और टर्म आपका इसी से रिलेटेड आएगा, उन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। अफेरेंट आर्टरियोल्स, तो कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर जो है आपके अफेरेंट आर्टरियोल्स का होता है जो कि आपके ग्लोमेरुलस को बनाती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो आ रही है आपकी अफेरेंट आर्टरियोल्स है और यहाँ से ये जाती हुई आपकी है इफेरेंट आर्टरियोल्स। क्या कहेंगे आप इसको? इफेरेंट आर्टरियोल्स। ये किसके अंदर आता है? आपके आपका जो रीनल कार्पसल्स हमने देखा उसके अंदर ग्लोमेरुलस और बॉमन कैप्सूल्स। तो यहाँ पर ग्लोमेरुलस का फॉर्मेशन होता है। ये ग्लोमेरुलस का फॉर्मेशन होता है किसके द्वारा? यहाँ पर देखिए ये आपका ग्लोमेरुलस है जो कि आपकी अफेरेंट आर्टरियोल्स के द्वारा बनता है, क्योंकि ये आगे जाके आपकी फर्दर जो है वो सब डिवाइड हो जाती है स्मॉलर ब्रांच में। तो ये आपका ग्लोमेरुलर है, जिस ग्लोमेरुलस है जिसको आप टफ्ट ऑफ कैपिलरी कहते हैं। कैपिलरी की ब्रांचेस या कैपिलरी का जाल, कौन सी कैपिलरी का जाल? आपकी अफेरेंट आर्टरियोल्स का जाल। और यही जाल जिसमें ब्लड होता है, यही ब्लड जो है आपकी बॉमन कैप्सूल्स के अंदर रिलीज किया जाएगा, छोड़ा जाएगा फॉर फिल्ट्रेशंस। फिल्टर होगा तो आप ब्लड दोगे तभी तो वो फिल्टर करेगा। तो यहाँ से ब्लड आपका अंदर जाएगा ग्लोमेरुलस से। और ये एफेरेंट आर्टरियोल्स यहाँ पर खत्म नहीं होती है, इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है इसके अंदर, उसके बारे में आगे हम समझेंगे। तो ये आपके अफेरेंट आर्टरियोल्स जो कि आगे जाके आपके ग्लोमेरुलस को बनाएगी, तो ये क्या है यहाँ पर आपका ग्लोमेरुलस, जो कि कैपिलरी का टफ्ट या कैपिलरी का जाल होता है। और ये ब्लड वेसल है, तो ब्लड वेसल्स के अंदर आपकी एंडोथेलियल लेयर भी प्रेजेंट होगी, तो इसके अंदर एंडोथीलियल सेल्स होती है, आपकी सिंगल लेयर होती है इसके अंदर। अब देखिए ये बॉमन कैप्सूल्स, यहाँ पर एक कप जैसा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है इस तरीके का, और जिसके अंदर ग्लोमेरुलर प्रेजेंट है, तो ये ग्लोमेरुलस को कवर कर रहा है, इसको हम कहते हैं बॉमन कैप्सूल। तो ये क्या है, एक कप लाइक स्ट्रक्चर, शॉर्ट में आपको यहाँ पर लिख देती हूँ, बाकी हम आगे इसका फुल फॉर्म लिख लेंगे। तो ये है आपका बॉमन कैप्सूल, जो कि एक कप के जैसा स्ट्रक्चर यहाँ पर होता है। इस बॉमन कैप्सूल में आपकी एंडोथीलियल सेल्स जो होती है, देखो यहाँ पर आपकी ब्लड वेसल्स में एंडोथीलियल सेल है, आपकी एंडोथीलियल लेयर है, वैसे ही आपके बोमन कैप्सूल में भी एपिथेलियल टिश्यू प्रेजेंट होता है। अब ये कौन सा एपिथेलियल टिश्यू होता है, flattened epithelial tissue means squamous epithelial tissue. तो आप बोमन कैप्सूल में देखेंगे तो कौन सा एपिथेलियल टिश्यू यहाँ पर प्रेजेंट होता है, स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू हमने पढ़ा है, स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू, जहां पर इजीली कोई भी चीज पास हो सके, तो यहाँ पर आपका स्क्वैमस एपिथेलियल टिश्यू होता है बोमन कैप्सूल्स में। अब उसका कुछ मॉडिफिकेशन होता है, वो आगे हम देखेंगे। तो यहाँ पर आपको इतना समझ में आया, बोमन कैप्सूल से आगे की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर आपका रीनल कार्पसल्स खत्म हो जाता है। अब आगे की तरफ चलेंगे तो आपका ट्यूबुलर पोर्शन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। ट्यूब्स देख जैसा दिख रहा है आपको पूरा, देखो ये ट्यूब जैसा दिख रहा है, इसीलिए इसको हम क्या कहेंगे, रीनल ट्यूब्यूल्स कहेंगे। तो रीनल ट्यूब्यूल्स के अंदर क्या-क्या चीजें आएगी, फर्स्ट वन जो सबसे पहले आता है, अब जो पास में है उसको क्या कहा जाता है, प्रॉक्सिमल। तो ये इसको हम क्या कहेंगे, प्रॉक्सिमल, प्रॉक्सिमल। और आप इसको देख रहे हैं, ये जो ट्यूब है वो कैसी आपको दिख रही है, कॉइल्ड दिख रही है, पूरी कन्वोल्यूटेड दिख रही है, इसीलिए हम इसको कहते हैं proximal convoluted, convoluted tubule, proximal convoluted tubule. इसका शॉर्ट फॉर्म आप लिखेंगे पीसीटी। आगे हमें यही टर्म जो है वो लिखना है पीसीटी, क्योंकि हर जगह हम फुल फॉर्म नहीं लिख सकते, ठीक है, तो हम लिखेंगे पीसीटी। तो ये है आपका प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स, जहां पर सबसे ज्यादा रीअब्सॉर्प्शन होता है और इसमें प्रेजेंट होती है आपकी कौन सी एपिथेलियल सेल्स, क्यूबॉइडल। और ये जो क्यूबॉइडल एपिथेलियल सेल होती है वो आपकी ब्रश बॉर्डर एपिथेलियल होती है, क्योंकि हमने आपको एपिथेलियल टिश्यू पढ़ाया था तो बताया था कि उसमें इस तरीके का हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है जो कि ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्प्शन के लिए जरूरी होता है। क्लियर है? तो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के बाद आपको यहाँ पर एक इस तरीके से यू शेप बना हुआ पूरा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, इसको हम क्या कहते हैं, देखिए।
हमने ये चीज, अ, पहले भी पढ़ी है या हम सभी को एक नॉर्मल चीज है, आप सभी को पता है ही सही कि कोई भी चीज जैसे नीचे उतर रही है तो उसको हम क्या कहते हैं, डिसेंडिंग कहते हैं ना, डिसेंडिंग। और ऊपर चढ़ रही होती है तो उसको हम क्या कहते हैं, असेंडिंग। तो कुछ इस तरीके का आपका यहीं पर हो रहा है, जैसे ब्लड यहाँ पर आया फिल्टर होने के लिए, तो ये जो फिल्ट्रेट है देखिए वो इधर से आएगा और नीचे की तरफ आ रहा है, तो इसको हम क्या कहेंगे, डिसेंडिंग सेगमेंट। क्या कहेंगे, डिसेंडिंग सेगमेंट। देखो आज की क्लास थोड़ी सी लंबी होगी बट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और अगर आपने ये पढ़ लिया ना तो आप कभी भी Nephron के बारे में तो नहीं भूलेंगे, ठीक है। ये है आपका डिसेंडिंग सेगमेंट। अब नीचे की तरफ चलिए, डिसेंडिंग सेगमेंट में यहाँ पर ये वाला जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है इसको हम कहते हैं हेयर पिन, ठीक है, hair pin segment. Hair pin बालों में जब जूड़ा बनाती है लड़कियाँ तो यू शेप पिन लगाती है, देखी होगी आप सभी ने, ठीक है। अगर लड़कों ने नहीं भी देखी होगी तो कभी भी मम्मी से, भाभी से या अपनी वाइफ से पूछना कि हेयर पिन जो है वो कैसी होती है, यू शेप होती है, ठीक है, जो कि जूड़े में लगाई जाती है। कुछ इसी तरीके की आपकी यहाँ पर ये होता है हेयर पिन स्ट्रक्चर। और इस पूरे को हम क्या कहेंगे अभी बताऊँगी आपको। अब देखिए हेयर पिन के बाद आप ऊपर की तरफ चलेंगे तो इसको हम क्या कहेंगे, ये ऊपर चढ़ रहा है तो ये हो जाएगा आपका असेंडिंग, असेंडिंग, असेंडिंग सेगमेंट। अब इस पूरे पार्ट को हम कहते क्या है, ये जो पूरा पार्ट है जिसमें डिसेंडिंग, हेयर पिन और असेंडिंग ये सारी चीजें आ जाती है, इस पार्ट को हम कहते हैं लूप ऑफ हेनले। क्या कहते हैं, लूप ऑफ हेनले। सो यहाँ पर आप नोट कर लेना कि ये वाला जो पार्ट होता है इसको हम कहते हैं लूप ऑफ हेनले। अब देखिए यहाँ पर भी ट्विस्ट आता है, क्या ट्विस्ट आया देखिए, ये हमने पढ़ा डिसेंडिंग और एक हमने पढ़ा असेंडिंग। अब आपको इस स्ट्रक्चर में कुछ तो दिख रहा है कि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वाला पोर्शन जो है वो थोड़ा मोटा है और ये वाला पोर्शन थोड़ा सा पतला है। तो जो मोटा पोर्शन है उसको आप कहेंगे थिक डिसेंडिंग सेगमेंट। क्या कहेंगे, थिक डिसेंडिंग सेगमेंट। और ये जो पतला वाला पोर्शन है इसको आप कहेंगे थिन डिसेंडिंग सेगमेंट। शॉर्ट में लिख रही हूँ, ठीक है। फिर उसी तरीके से आपके असेंडिंग में भी होगा, तो ये वाला पोर्शन आपका क्या कहलाएगा, थिन असेंडिंग सेगमेंट, और ये कहलाएगा आपका थिक असेंडिंग सेगमेंट, ठीक है। समझ में आया? इतना इतना पार्ट्स पोर्शन जो है आपको आई होप समझ में आया होगा। अब ऊपर की तरफ चलते हैं, जैसे ये पास में था इसीलिए इसको प्रॉक्सिमल कहा, अब ये दूर है तो इसको क्या कहेंगे, दूर के लिए हम क्या टर्म यूज करते हैं, डिस्टल। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं ये है आपका डिस्टल, और ये भी आपको कैसा दिख रहा है, कॉइल दिख रहा है, कन्वोल्यूटेड दिख रहा है। सो इसको हम कहेंगे डिस्टल कन्वोल्यूटेड tubule, distal convoluted tubule. Clear है? तो आपका सबसे पहले शुरुआत होती है अफेरेंट आर्ट्रियोल से। यही अफेरेंट आर्ट्रियोल्स आगे जाके ब्रांचेस में डिवाइड होगा, कैपिलरीज में डिवाइड होगा और एक टफ्ट ऑफ कैपिलरी बनाएगा जिसको हमने ग्लोमेरुलस कहा। ठीक है, और यहीं से फिर आपकी जो है वो अफेरेंट आर्ट्रियोल्स निकल जाती है। ये पूरा जाल है वो आर्टरीज का ही होता है, इतना ध्यान रखना। इसमें अभी वेन का कोई रोल नहीं है, वेन आपके आगे की तरफ आएगी। जब ये इफेरेंट आर्ट्रियोल्स आगे की तरफ जाएगी, इसका क्या रोल होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है एफेरेंट आर्ट्रियोल्स का, वो अभी आगे की तरफ हम समझेंगे। फिर आपका बोमन कैप्सूल आता है जो कि आपके ग्लोमेरुलस को कवर करके रखता है, और बोमन कैप्सूल से शुरुआत होती है आपके प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल की। प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, फिर लूप ऑफ हेनले, फिर आता है आपका distal convoluted tubules, then last में आपका यहाँ पर आता है कलेक्टिंग डक्ट। इसको हम क्या कहते हैं, कलेक्टिंग, कलेक्टिंग डक्ट। अब नाम से ही समझ में आ रहा है कलेक्टिंग मतलब कि कलेक्शन करता है। तो ये कलेक्टिंग डक्ट जो है आपके सिंगल Nephron का पार्ट नहीं है, Nephron का पार्ट तो है बट सिंगल Nephron का पार्ट नहीं है, क्योंकि इससे और भी Nephron अटैच होते हैं और उन सभी Nephron का यूरिन जो है वो कलेक्टिंग डक्ट में आता है और देन फिर आपके ये यूरेटर से चला जाता है आपके यूरिनरी ब्लैडर में, यूरिनरी ब्लैडर से फिर यूरेथ्रा और देन पास हो जाता है, जिसे हम मिक्चुरेशन कहते हैं, वॉइडेट ऑफ यूरिन, उसको आप मिक्चुरेशन कहते हैं। तो समझ में आया, कलेक्टिंग डक्ट जो है वो सिंगल Nephron का पार्ट नहीं है, ये आपके बहुत सारे Nephron जो है इससे अटैच हो सकते हैं। ठीक है, तो ये पूरा पोर्शन आपके Nephron का स्ट्रक्चर यहाँ पर खत्म होता है। अब हमने जो सारी चीजें पढ़ी है उसको एक फ्लो चार्ट में हम बना लेते हैं ताकि सारी चीजें आपको क्लियरली समझ में आ जाए और कोई भी समस्याएं आपके साथ नहीं आए। तो हम यहाँ पर बना लेते हैं आपका Nephron. आ, चलिए फ्लो चार्ट हम यहाँ पर ऐड करते हैं लास्ट में। ओके, तो क्या-क्या हमने पढ़ा अभी तक, आप स्ट्रक्चर में जब देखेंगे तो Nephron में आपने दो चीजें पढ़ी, एक है आपका यहाँ पर रीनल कार्पसल और एक आपने देखा renal tubule, renal tubule. Renal corpuscles में कौन-कौन से पार्ट होते हैं आपके? रीनल कार्पसल्स में आपके दो पार्ट होते हैं। रीनल कार्पसल्स में आपके दो पार्ट होते हैं। फर्स्ट वन आपने देखा यहाँ पर ग्लोमेरुलस, ग्लोमेरुलस, और सेकंड वन आता है यहाँ पर आपका बाउमन कैप्सूल, Bowman capsule. फिर रीनल ट्यूबुल की बात करेंगे तो रीनल ट्यूबुल में आपने देखा आपका पूरा ट्यूबुलर स्ट्रक्चर आ जाता है और इस ट्यूबुलर स्ट्रक्चर में आपकी तीन चीजें आती है। एक होता है आपका proximal convoluted tubule, proximal convoluted tubule, short में लिख लेते हैं proximal convoluted tubule, loop of Henle, और ये होता है आपका डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। अब आप लूप ऑफ हेनले को देखेंगे तो इसको फर्दर जो है वो डिवाइड किया गया है। कितने टाइप में हमने देखा लूप ऑफ हेनले को? लूप ऑफ हेनले होता है फर्दर आपका तीन भाग में बढ़ जाता है। कौन कौन से तीन भाग होते हैं आपके लूप ऑफ हेनले के? फर्स्ट होता है आपका डिसेंडिंग, डिसेंडिंग लिम्ब या सेगमेंट कह सकते हैं, डिसेंडिंग सेगमेंट। एक होता है आपका यहाँ पर जो हेयर पिन जैसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और थर्ड वन होता है आपका यहाँ पर असेंडिंग, असेंडिंग लिम्ब या फिर सेगमेंट कह सकते हैं, असेंडिंग लिम्ब। बट हम यहाँ पर देखते हैं आपका जो डिसेंडिंग और असेंडिंग होता है उसको फर्दर डिवाइड किया गया है। अब डिसेंडिंग होता है आपका थिन और थिक, पहले थिक आएगा फिर थिन आएगा, बट कोई बात नहीं, आप इसको करेक्ट कर सकते हैं। ये है फिर आपका थिक और देन फिर आता है आपका यहाँ पर थिन। अब यहाँ पर दोनों तरफ उल्टा हो गया, पहले इधर थिक आएगा देन थिन, फिर यहाँ पर आएगा। चलो इसको थोड़ा सा करेक्शन कर ही लेते हैं वरना आप कंफ्यूज होंगे कि यहाँ पर आता है सबसे पहले थिक और देन थिन, और जब असेंडिंग की तरफ चलेंगे तो पहले कौन सा आएगा आपका थिन आएगा, पहले थिन और देन थिक। क्लियर है? तो ये पूरा जो है आपका फ्लो चार्ट कंप्लीट होता है और यहाँ पर आपका nephron का स्ट्रक्चर कंप्लीट होता है। तो nephron का स्ट्रक्चर आप सभी ने देख लिया है, बट और डिटेल में हम उसके बारे में जानते हैं और उसके लिए अगर आपको डिटेल में जानना है तो रीनल कार्पसल्स का स्ट्रक्चर आपको देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर ये है आपका ग्लोमेरुलस और बोमन कैप्सूल्स। तो दो चीजें हमने देखी यहाँ पर, एक तो बोमन कैप्सूल देखा और एक आपने देखा ग्लोमेरुलस। तो आपका जो ग्लोमेरुलस होता है, ये ग्लोमेरुलस क्या है? हमने कहा कि ये टफ्ट ऑफ कैपिलरी है, टफ्ट ऑफ कैपिलरी जो कि कहाँ से अराइज हुआ है? From afferent arterioles, afferent arterioles. और इसको किसने कवर किया हुआ है? Covered, covered by Bowman capsule.
बोमन कैप्सूल। अब इसके अंदर ब्लड वेसल्स है, तो ब्लड वेसल्स के अंदर लेयर भी होगी और उस लेयर में कौन सी सेल्स प्रेजेंट होती है? Single single layer, single layer of E endothelial, endothelial cell. बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट हम इसके बारे में समझने वाले हैं, बस आपका फोकस पूरा यही होना चाहिए। देखिए यहाँ पर तो हमने ये देखा आपके ग्लोमेरुलस के बारे में कि ग्लोमेरुलस क्या है, ये है आपके अफेरेंट। देखो अफेरेंट और इफेरेंट में कंफ्यूज नहीं होना है। ई से आप याद रखेंगे एग्जिट, मतलब कि ले जाने वाली। सो ई से आप याद रख सकते हैं एग्जिट, और एक तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगी। अ से आना भी आप याद, याद रख सकते हैं, तो आना जो आ रही है वो अफेरेंट आर्टेरियोल। सो यहाँ से जा रही है ग्लोमेरुलस बनाकर जा रही है, वो है आपका इफेरेंट आर्टेरियोल्स। तो आर्टेरियोल क्या है? ब्रांचेस है आपके आर्टरीज की। कौन सी आर्टरी? रीनल आर्टरीज की। तो यहाँ से देखो हाई प्रेशर से ब्लड आया, यहाँ पर पूरा एक कैपिलरी का जाल बना, नेटवर्क बना, जिसको हमने ग्लोमेरुलस कहा। बोमन कैप्सूल को देखिए, तो बोमन कैप्सूल क्या है? देखिए बोमन कैप्सूल जो है एक कप लाइक स्ट्रक्चर है जिसने आपके ग्लोमेरुलस को होल्ड किया हुआ है और जहां से आपका ब्लड जो है वो आ रहा है। फिल्ट्रेशन आपका यहीं से स्टार्ट होता है। ये यूरिन फॉर्मेशन की फर्स्ट स्टेप होती है। यूरिन फॉर्मेशन कैसे होता है उसके बारे में भी हम समझेंगे, वो भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहां से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए बॉमन कैप्सूल की बात करें तो ये एक कप के जैसा स्ट्रक्चर होता है। आप चाहो तो बॉमन कैप्सूल को अलग बनाकर भी देख सकते हैं कि कैसा आपका बॉमन कैप्सूल का स्ट्रक्चर होता है। बहुत ज्यादा ही बड़ा बना लिया हमने। चलिए ये आपका बॉमन कैप्सूल हमने बनाया। तो ये इस तरीके से कप के जैसा स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर से आपकी यहाँ से वो आर्टरीज जो है वो जा रही होती है और यहाँ पर आपका ये पूरा टफ्ट होता है कैपिलरीज का। अब ये जो बॉमन कैप्सूल होता है ना, इसमें दो लेयर होती है, एक होती है विसरल लेयर और एक होती है पेराइटल लेयर। कौन कौन सी लेयर होती है? एक विसरल और एक होती है पेराइटल। अब आप सभी जानते ही हैं कि जो विसरल लेयर होती है उसको हम इनर लेयर कहते हैं या वो इनर लेयर होती है। जो पेराइटल लेयर होती है वो आपकी आउटर लेयर होती है। तो यहाँ पर इसकी इनर लेयर कौन सी होनी चाहिए, इनर लेयर कौन सी होगी, फटाफट से आप अपने दिमाग में सोचिए जरा। ये है आपकी इनर लेयर और मैंने आपको पहले भी बताया कि इनर लेयर है तो यहाँ पर कौन सी सेल्स होगी, यहाँ पर आपकी स्क्वैमस सेल्स होगी जिसको फ्लैटेड सेल कहा जाता है। ये है आपकी स्क्वैमस सेल, स्क्वैमस सेल्स, ठीक है। तो यहाँ पर पूरी ये लेयर होती है आपके स्क्वैमस सेल्स की इस तरीके से।
बस ये यहाँ तक ही होती है, बाकी आगे आपके फिर क्यूबॉइडल स्टार्ट हो जाती है। यहाँ से आप देखेंगे क्योंकि यहाँ से आपका प्रॉक्सिमल स्टार्ट होता है तो यहाँ पर आपकी जो है वो क्यूबॉइडल स्टार्ट हो जाती है और ये क्यूबॉइडल जो है वो ब्रश बॉर्डर होती है, ठीक है। तो समझ में आया आपको, ये है आपकी स्क्वैमस एपिथेलियल। बस इस स्क्वैमस एपिथेलियम में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन होता है। कौन सी वाली में? आपकी ये जो विसरल लेयर वाली है, ये है आपकी विसरल और ये है आपकी पेराइटल। तो जो विसरल लेयर इनर लेयर होती है उसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन होता है। ब-, अगर हम बात करें पेराइटल लेयर से, तो इस मॉडिफिकेशंस को आप कहते हैं पोडोसाइट। क्या कहते हैं? पोडोसाइट। इस बात को आप याद रखें, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है। आपके जो स्क्वैमस सेल्स का मॉडिफिकेशंस होता है इन बॉमन कैप्सूल्स, उसको पोडोसाइट कहा जाता है। क्लियर है? तो बॉमन कैप्सूल्स ग्लोमेरुलस के बारे में आई होप आपको समझ में आया होगा, इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहा है। और हाँ, एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात कि बोमन कैप्सूल और ग्लोमेरुलस इन दोनों को मिलाकर कहा जाता है मैल्फीजियन बॉडी। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, याद रखना आप, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं बोमन कैप्सूल्स प्लस ग्लोमेरुलस, इन दोनों को मेरुलस, इन दोनों को मेरुलस, ठीक है, एक मिनट, ग्लोमेरुलस, इन दोनों को मिलाकर क्या कहा जाता है? मैल्फीजियन बॉडी, मैल्फीजियन बॉडी। ये भी कई बार क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में पूछा गया है, आप यहाँ पर भी स्टार लगा सकते हैं, मैल्फीजियन बॉडी कहा जाता है। तो ग्लोमेरुलस और बॉमन कैप्सूल के बारे में समझ में आया। अब चलते हैं हम आगे आपके ट्यूबुलर पोर्शन की तरफ। तो ट्यूबुलर पोर्शन में तो हमने सारी चीजें वैसे भी कवर कर ली है कि पीसीटी, अगर हम बात करें यहाँ पर पीसीटी की, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल की, तो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड कहाँ से अराइज होती है? ये आपकी अराइज होती है या made up of arise from आपके बॉमन कैप्सूल से। तो बॉमन कैप्सूल से ये कहाँ तक जाती है? ये जाती है आपके थिक डिसेंडिंग सेगमेंट तक। ओके, अगर इसकी बात करें लेंथ की, तो लेंथ भी आप याद रख लेना, इसकी लेंथ होती है 14 सेंटीमीटर और इसका डायामीटर होता है, इसका डायामीटर होता है 55 माइक्रोन, ठीक है। और एक चीज और आप इसमें ऐड कर लेना कि इसके अंदर कौन से सेल्स होते हैं, इसके अंदर होती है क्यूबॉइडल, क्यूबॉइडल सेल्स की सिंगल लेयर होती है। और ये जो क्यूबॉइडल सेल होती है आपकी यहाँ पर, ये कौन सी होती है? Cuboidal cells brush border, brush border, जिसके ऊपर क्या लगा हुआ होता है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर लगा हुआ होता है, जो कि ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्प्शन करने में।
मदद करती है। तो ये हो गया आपका पीसीटी के बारे में, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, जो कि बॉमन कैप्सूल से स्टार्ट होती है। नेक्स्ट वन आता है यहाँ पर आपका, जिसके बारे में हमने देखा वो है लूप ऑफ हेनले। अब लूप ऑफ हेनले की बात करेंगे तो लूप ऑफ हेनले में सारी चीजें बहुत ही सिंपल है, डिसेंडिंग और असेंडिंग। अब थिक और थिन, और एक हो गया आपका जो यू शेप स्ट्रक्चर होता है जिसको हेयर पिन कहा जाता है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं एक हो गया डिसेंडिंग और एक हो गया आपका हेयर बैंड, हेयर पिन ही लिख दिया था मैंने पहले, तो हेयर बैंड और एक हो गया आपका असेंडिंग, ठीक है, डिसेंडिंग, हेयर बैंड और असेंडिंग, और इन दोनों में थिक और थिन पोर्शन होगा। फिर आता है आपका लास्ट यहाँ पर डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। जो आपका डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होता है वो कहाँ से स्टार्ट होता है? Distal convoluted tubule arise from, arise from कहाँ से स्टार्ट होगा? आपका जो असेंडिंग खत्म हो रहा है, और असेंडिंग कहाँ पर खत्म होता है? आपके थिक वाले पोर्शन पर। तो ये आपका राइज होता है फ्रॉम थिक असेंडिंग सेगमेंट, है ना, और कहाँ तक पहुँचता है? आपके कलेक्टिंग डक्ट पर जाकर मिलता है, to collecting duct, collecting duct पर जाकर मिलता है। अगर इसकी लेंथ की बात की जाए तो इसकी लेंथ जो है वो भी अप्रोक्स इतनी ही होती है, चौदह से पंद्रह सेंटीमीटर। और अगर आप बात करें इसके डायामीटर की, तो इसका जो डायामीटर है वो इसके कंपैरिजन में थोड़ा सा कम होता है, fifty, twenty two to fifty micron, twenty two, twenty two to fifty micron इसका डायमीटर होता है। और इसमें सेल्स कौन सी होगी? देखिए अब इस सेल का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यहाँ पर भी आपको अक्सर कंफ्यूज किया जाता है कि जो प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होती है उसमें ब्रश बॉर्डर होती है, जबकि अगर आप बात करें डिसेंडिंग की तो डिसेंडिंग में हमारे पास थिक भी है और थिन भी है। तो ये जो थिक वाला पोर्शन होता है इसमें तो ब्रश बॉर्डर होती है, बट ये जो थिन वाला पोर्शन होता है, इस थिन वाले पोर्शन जो लूप ऑफ हेनले का थिन वाला पोर्शन होता है, इसमें आपकी सिंपल क्यूबॉइडल होती है। कौन सी? सिंपल क्यूबॉइडल। इसमें ब्रश बॉर्डर, इसमें ब्रश बॉर्डर, इसमें सिंपल क्यूबॉइडल। और आपका जो हेयर बैंड वाला स्ट्रक्चर होता है उसमें आप उस पार्ट में देखेंगे तो उसमें तो आपकी स्क्वैमस होती है, स्क्वैमस एपिथेलियल सेल्स होती है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखना, यहाँ पर ब्रश बॉर्डर, यहाँ पर ब्रश बॉर्डर, यहाँ पर आपकी नॉर्मल क्यूबॉइडल, यहाँ पर आ जाती है आपके स्क्वैमस। और फिर इसका जो फर्स्ट वाला पार्ट आएगा, मतलब थिन वाला पोर्शन आएगा, उसमें भी स्क्वैमस ही होगी, पर जब थिक वाले की बात करेंगे तो वहाँ पर फिर से आ जाती है आपकी सिंपल क्यूबॉइडल, जिसमें कोई भी सीलिया नहीं प्रेजेंट होते हैं। और उसके बाद आपकी सिंपल क्यूबॉइडल ही आपको मिलेगी, वो आपको पूरी डीसीटी में आपको सिंपल क्यूबॉइडल देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इस चीज का आप ध्यान रख लेना कि यहाँ पर जो सेल है वो कौन सी होगी, इसमें आपकी एपिथेलियल सेल होगी। एपिथेलियल सेल कौन सी होगी? क्यूबॉइडल।
सिंपल क्यूबॉइडल सेल्स की सिंगल लेयर आपके डीसीटी में होती है और पीसीटी में सिंगल लेयर क्यूबॉइडल सेल्स की जो कि ब्रश बॉर्डर होती है। तो ये पूरा ट्यूबुलर पोर्शंस आपका यहाँ पर खत्म होता है। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, वो है टाइप्स ऑफ Nephron. तो Nephron दो टाइप के होते हैं। कौन कौन से टाइप होते हैं Nephron के? टाइप जो है वो उनकी सिचुएशन, मतलब उनकी लोकेशन क्या है, Nephron कहाँ पर प्रेजेंट है, कहाँ पर मतलब है तो kidney में ही, बट kidney में भी दो पार्ट होते हैं, कॉर्टेक्स और मेड्यूला। तो कहाँ पर प्रेजेंट है उनके सिचुएशन के आधार पर Nephron को दो टाइप में डिवाइड किया गया है। तो चलिए जी Nephron के टाइप्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो हम कह रहे हैं कि एक Nephron होता है जिसको हम कहते हैं कॉर्टिकल Nephron और दूसरा होता है आपका juxta medullary nephron, juxta medullary nephron, ठीक है। तो ये होता कहाँ पर है, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा kidney का स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा ताकि आपको सारी चीजें क्लियर समझ में आ जाए। देखिए हमने पढ़ा कि ये वाला मेड्यूला वाला पोर्शन होता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि जैसे हमने देखा कि ये कॉर्टेक्स वाला भाग है, अब कॉर्टेक्स में भी एक तो होता है आपका आउटर कॉर्टेक्स, एक होता है आपका इनर कॉर्टेक्स, एक होता है आपका आउटर मेड्यूला और एक होता है आपका इनर मेड्यूला। उसी तरीके से आपका Nephron प्रेजेंट होगा और उसी तरीके से इनका नाम भी दिया हुआ है। तो यहाँ पर जब आप Nephron का स्ट्रक्चर बनाएंगे तो मान लो जैसे आपका Nephron कुछ इस तरीके से हम बनाते हैं। चलिए यहाँ पर जैसे ये पिरामिड्स है, ये दो पिरामिड्स मैंने यहाँ पर बनाए हैं, या फिर आ, चलो दो पिरामिड्स हमने बनाए हैं। एक पिरामिड्स का Nephron हम कुछ इस तरीके का बनाते हैं, ठीक है, और एक Nephron हमने बनाया है, ओके। अब इन दोनों में आपको डिफरेंस क्या दिख रहा है? इन दोनों में हमें ये डिफरेंस दिख रहा है कि एक Nephron अंदर तक प्रेजेंट है, मतलब कि एक Nephron का लूप ऑफ हेनले जो है वो डीप पेनिट्रेट कर रहा है, जबकि आप यहाँ पर देखेंगे कि ये जो एक Nephron है उसका जो लूप ऑफ हेनले है वो मतलब ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ कहाँ पर आपका जो आउटर मेड्यूला है वहीं पर जा रहा है, जबकि इसका लूप ऑफ हेनले जो है वो आपके इनर मेड्यूला में पेनिट्रेट कर रहा है। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि देखो मोस्ट ऑफ जो है आपके कॉर्टिकल ही आपको मिलेंगे, 85% Nephron आपको कॉर्टिकल Nephron मिलेंगे, ओनली 50% नेफ्रॉन्स आपको जक्स्टा मेड्यूलरी Nephron मिलेंगे। और लूप ऑफ हेनले लिखेंगे क्योंकि इसमें मेजर डिफरेंस क्या है आपके लूप ऑफ हेनले का। तो यहाँ पर लूप ऑफ हेनले कैसा होता है, शॉर्ट होता है, और यहाँ पर लूप ऑफ हेनले आप लिखेंगे कैसा होता है, लॉन्ग होता है, ठीक है। और भी आप लिख सकते हैं इसमें कि आपका जो लूप ऑफ हेनले का ये वाला पार्ट जो होता है वो आपके इनर मेडुला में जा रहा है और इसका लूप ऑफ हेनले का जो पार्ट है वो आपके आउटर मेडुला में जा रहा है। तो ये डिफरेंस भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो दो तरह के Nephron होते हैं, कॉर्टिकल Nephron और जक्स्टा मेडुलरी Nephron. क्लियर है? बस इतना ही इसमें आपको समझना है। अब देखिए एक और टर्म आता है आपका यहाँ पर जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपैरेटस। अब ये जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपैरेटस क्या है, उसके लिए आप एक डायग्राम देखिए। इस डायग्राम से आपकी सारी चीजें कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो जाएंगे जक्स्टा मेडुलर अपैरेटस को लेकर। देखिए जब आप डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल को देखते हैं तो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल का यहाँ पर हमने सेक्शन कट किया है। तो ये जो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल का एक भाग है जो कि आपकी अफेरेंट आर्टरियोल्स जो होती है, अफेरेंट आर्टरियोल्स जो ब्लड लेकर आ रही है, अफेरेंट आर्टरियोल्स के करीब होती है या उसको टच करती है। डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल का वो भाग जो आपके अफेरेंट आर्टरियोल्स, अफेरेंट ध्यान रखना है ना, नाम यहाँ पर है अफेरेंट, जो अफेरेंट आर्टरियोल को टच करता है उस वो बहुत ही सेंसिटिव भाग होता है और उस सेंसिटिव भाग को हम कहते हैं जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपैरेटस। क्या है juxta glomerular apparatus? Contact of, contact of afferent arteriole, afferent arterioles and DCT formed a sensitive area called, क्या कहेंगे आप उसको, जक्स्टा ग्लोमेरुलस अपैरेटस। ठीक है, तो आपको समझ में आया कि अफेरेंट आर्ट्रियोल्स का वो भाग जो कि डीसीटी के भाग से किसी भी भाग से टच होता है तो वहां पर जक्स्टा ग्लोमेरुलस अपैरेटस बनता है। अब बनता कैसे है वो देखिए। हमने कहा कि जो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होती है उसमें आपकी क्या प्रेजेंट होती है, उसमें क्यूबॉइडल सेल्स प्रेजेंट होती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कुछ भाग में तो क्यूबॉइडल सेल्स जो है वो बहुत दूर दूर है, बट कुछ भाग में आपको दिखाई दे रही है बहुत ही पास पास है। तो जहां पर ये एरिया दोनों आपस में टच हो रहे हैं वहां पर क्या होता है, आपकी जो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल की क्यूबॉइडल सेल्स होती है वो कॉम्पैक्टली पैक्ड, पैक्ड हो जाती है और वो कॉम्पैक्टली पैक्ड होकर क्या बनाती है, मैक्यूला डेंसा। क्या बनाती है, मैक्यूला, मैक्यूला डेंसा। तो यहाँ पर दो पोर्शन होते हैं आपके, पहला है मैक्यूला डेंसा। तो मैक्यूला डेंसा में क्या हो रहा है, आपकी जो एंडोथेलियल नहीं क्यूबॉइडल सेल्स लिखेंगे, cuboidal, cuboidal cell कॉम्पैक्टली पैक्ड हो जाती है। तो ये है आपका मैक्यूला डेंसा। तो यहाँ पर आपकी जो ब्लड वेसल्स है वो भी टकरा रही है और इसके अंदर भी तो स्मूथ मसल्स होती है, इसके अंदर भी स्मूथ मसल्स फाइबर्स होते हैं, तो क्या इनमें भी कुछ डिफरेंस होगा? जी हाँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपकी ये देखो ये सेल्स होती है, ये है आपकी जो स्मूथ मसल सेल्स या स्मूथ मसल्स फाइबर्स, इनमें मॉडिफिकेशंस हो जाता है। तो ये मॉडिफिकेशंस होने के कारण इन सेल्स को नाम दिया जाता है जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स। तो अपरेटस किसके कारण बन रहा है? आपके डीसीटी और अफेरेंट आर्ट्रियोल्स के कारण। तो उसके कारण ये दोनों आपस में टच होते हैं, उसके कारण अफेरेंट आर्ट्रियोल्स में प्रेजेंट स्मूथ मसल्स में मॉडिफिकेशंस होता है और उसको हम जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल कहते हैं। और आपकी डीसीटी में प्रेजेंट क्यूबॉइडल सेल्स जो होती है कॉम्पैक्टली पैक्ड हो जाती है और उसको हम मैक्यूला डेंसा कहते हैं। दोनों चीजें आई होप आपको समझ में आई होगी। इस स्ट्रक्चर को आप और अच्छे से समझने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं ताकि आपको दूसरी चीजें भी क्लियर हो जाए। देखिए यहाँ से आपकी आ रही है अफेरेंट आर्टरियोल्स, ये है आपकी जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल और यहाँ पर ये पूरा पोर्शन कहलाता है आपका ग्लोमेरुलस। इस ग्लोमेरुलस को कवर किया हुआ है आपके इस बॉमन कैप्सूल ने, देखिए इस बॉमन कैप्सूल्स में, और इस बॉमन कैप्सूल्स में आपको यहाँ पर फ्लैट सेल्स दिखाई दे रही है, स्क्वैमस सेल्स। तो ये है आपके स्क्वैमस सेल्स, देखिए, और इन स्क्वैमस सेल्स और इन स्क्वैमस सेल्स में आपको डिफरेंस पता चल रहा है, ये थोड़ी सी मॉडिफाइड स्क्वैमस सेल्स है, जिसको हमने क्या कहा, हमने कहा पोडोसाइट्स। क्या कहा? पोडोसाइट्स, जो कि ये वाली लेयर आपकी विसरल लेयर होती है और ये बाहर वाली लेयर आपकी पेराइटल लेयर होती है। यहाँ पर भी स्क्वैमस है, यहाँ पर भी स्क्वैमस है। आगे की तरफ चलेंगे जहां से आपका प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूबुल्स स्टार्ट होता है और वहां पर आपको सेल्स कैसे दिखाई दे रही है, देखो माइक्रोविलाई प्रेजेंट है, ब्रश बॉर्डर एपिथेलियम प्रेजेंट है, लेकिन है वो कौन से, क्यूबॉइडल, और उसके ऊपर आपके सीलिया प्रेजेंट है, माइक्रोविलाई प्रेजेंट है, सीलिया नहीं, ठीक है। तो माइक्रोविलाई यहाँ पर प्रेजेंट होती है, हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स जो कि ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्प्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। सो जक्स्टा ग्लोमेरुलर अपरेटस आप सभी को समझ में आया या नहीं? चलिए जी आगे बढ़ते हैं। फिर आता है आपका वासा रेक्टा। ये सभी हम Nephron के ही पार्ट्स को समझ रहे हैं और सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। आप ये मत समझना कि अरे ये फालतू की चीजें हैं, हमने तो स्ट्रक्चर पढ़ लिया है, नहीं, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है और जो छोड़ोगे ना वहीं से क्वेश्चन पूछा जाना है, ठीक है, तो छोड़ना नहीं है। तो चलिए हमने अभी बताया आपको वासा रेक्टा और पेरिट्यूबल कैपिलरीज के बारे में समझते हैं। तो हमने कहा कि आपका जो Nephron होता है वो कुछ इस तरीके का होता है। अब आप बारी आती है आपके इफेरेंट आर्ट्रियोल्स की। इफेरेंट आर्ट्रियोल्स ही आपकी वासा रेक्टा और पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज को बनाएगा। वासा रेक्टा और पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज जो होती है ना, वो मतलब कि एक जाल होता है, आपकी ये जो ब्लड वेसल्स होती है उनका जाल होता है अराउंड नेफ्रॉन्स। तो ये जो Nephron का स्ट्रक्चर है जिसमें आपका proximal convoluted tubule, loop of Henle और ये डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल आता है। तो इसके अराउंड आप देख रहे हैं, देखिए यहाँ पर आपकी अफेरेंट आर्ट्रियोल्स आई, फिर यहाँ से इफेरेंट आर्ट्रियोल्स, देखिए यहीं पर ये सारी चीजें जो है, क्योंकि यहाँ पर जो आपका एब्जॉर्प्शन होगा ना वो इसी के द्वारा होगा, एब्जॉर्प्शन होगा, जो मेन मेन चीजें हैं वो सारी फिर से आपके ब्लड में ले ली जाएगी और बाकी जो काम की नहीं है वो आपका यूरिन का फॉर्मेशन होगा और कलेक्टिंग डक्ट के थ्रू यूरेटर और यूरिनरी ब्लैडर में पहुंचाकर बाहर निकाल दिया जाएगा। ठीक है, तो मेन चीजें जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो तो हमें लेनी पड़ेगी। तो उसके लिए आपके यहाँ पर ये जो इफेरेंट आर्ट्रियोल्स है वो जाल बिछाए पड़ी हुई होती है कि सारी चीजें हम इनसे ले लेंगे जो हमारे काम की चीजें हैं। तो ब्लड को ले जाना भी तो पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से जो ब्लड आ रहा है देखिए वो ऑक्सीजनेटेड तो है बट वो क्या है, टॉक्सिक है, क्योंकि उसमें सारी इंप्योरिटीज है। ठीक है, वो प्योर ब्लड नहीं है, ऑक्सीजनेटेड तो है बट प्योर नहीं है। तो प्योर बनाने के लिए हमें यहाँ पर क्या किया, फिल्टर कर दिया। और फिल्टर किया तो उस ब्लड को हमें लेना भी तो पड़ेगा, जो फिल्टर्ड ब्लड है जिसमें जो कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रहेगा बट उसमें टॉक्सिक नहीं रहेंगे, टॉक्सिक सब्सटेंस नहीं होंगे, कोई भी वेस्ट प्रोडक्ट नहीं होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी ये जो जाल बिछाए हुए पड़ी है इनको हम पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज कहते हैं। तो फिर वासा रेक्टा क्या है, ये सारी जो है ये है आपकी पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज, पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज। तो मैम फिर वासा रेक्टा क्या है? वासा रेक्टा देखो हमने दो तरह के Nephron पढ़े हैं। दो तरह के Nephron में आपने जक्स्टा मेडुलरी Nephron को समझा है, तो जो जक्स्टा मेडुलरी Nephron का ये जो लूप ऑफ हेनले वाला पार्ट होता है उसके अराउंड जो जाल होता है आपके कैपिलरीज का उसको वासा रेक्टा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वासा रेक्टा। कौन से Nephron में? जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स में। कॉर्टिकल्स में देखेंगे तो आपको पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज मिलेगी। तो उसमें आप देखेंगे ना कि पूरा पैरेलल होता है, जैसे कि आपका लूप ऑफ हेनले है और लूप ऑफ हेनले के अराउंड यहाँ पर इस तरीके से आपका वासा रेक्टा प्रेजेंट होती है। ठीक है, किसमें? जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन्स में। तो इन दोनों के बारे में आपको समझ में आया है, बस एक नॉर्मल था। बाकी तो जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें मेजर डिफरेंस और देखेंगे तो आपका यहाँ से फिल्ट्रेट जो है देखो इस तरीके से आता है, वो यहाँ पर नहीं, यहाँ पर देखिए ये इस तरीके से आ रहा है डिसेंडिंग फॉर्म में, ये डिसेंडिंग फॉर्म में, बट यहाँ से जाएगा असेंडिंग फॉर्म में, यहाँ से भी असेंडिंग फॉर्म में, बट इसमें थोड़ा सा उल्टा होता है कि आपकी जो यहाँ पर पेरीट्यूबुलर कैपिलरी होती है यहाँ पर वो असेंडिंग जा रहा है तो इसमें डिसेंडिंग जाएगा। देखिए ये इसमें डिसेंडिंग जाएगा, एक मिनट, ये इस तरीके से इसमें ये डिसेंडिंग जाएगा और यहाँ पर आपका असेंडिंग जाएगा।
ठीक है, ये यहाँ पर असेंडिंग जाएगा और फिर यहाँ से ये फिल्ट्रेट जो है वो वेन लेकर जाएगी आपके वेना कावा में। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ब्लड आता है, फिल्टर होता है। यूरिन का फॉर्मेशन कैसे होता है अगली क्लास में समझेंगे। अब अभी तक हमने जितने भी सारी सम, चीजें समझी कि ब्लड वेसल्स आती है, ब्लड को लेकर जाती है, तो ये जो ब्लड वेसल्स आती है आपके kidney में, कहाँ से आ रहा है ब्लड? एओर्टा से आ रहा है। तो आप यहाँ पर देखेंगे इस सीक्वेंस को आप समझिए, कई बार ये सीक्वेंस एग्जाम में पूछी जाती है। तो देखिए आपने देखा कि एओर्टा से ब्लड आया आपकी आर्टरी के पास और वो kidney की आर्टरी है, इसीलिए हमने उसको रीनल आर्टरी कहा। अब ये रीनल आर्टरी फर्दर जो है वो डिवाइड हो जाती है ब्रांचेस में, और सबसे ज्यादा ब्रांचेस आपको कहाँ पर दिख रही है? कॉर्टेक्स वाले भाग में। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एब्डोमिनल एओर्टा से आपका ब्लड आया किसके पास में? रीनल आर्टरी के पास में। किसके पास? रीनल आर्टरी के पास। अब रीनल आर्टरी के पास में आया तो वो फर्दर जो है वो सब डिवाइड होगी सेगमेंटल आर्टरी। सेगमेंटल आर्टरी आपकी आगे की तरफ गई। फिर आता है आपका इंटरलोबर आर्टरी। आपका जो मेडुलरी पिरामिड से निकलती हुई जो आर्टरी है उसको इंटरलोबर आर्टरी कहेंगे। फिर आता है आर्क्यूएट आर्टरी। फिर और ऊपर की तरफ चलेंगे जो कि कॉर्टेक्स की तरफ जा रही है उसको हम आर्क्यूएट आर्टरी कहेंगे। ये सब डिवाइड हो रही है, इसकी ब्रांचेस है, ये रीनल आर्टरी की ब्रांचेस है। फिर आती है आपकी इंटरलॉब्यूलर आर्टरी जो कि आपको पूरे कॉर्टेक्स वाले भाग में दिखेगी, उसको इंटरलॉब्यूलर आर्टरी कहते हैं। और यही इंटरलॉब्यूलर आर्टरी आगे जाकर आपकी अफिरेंट आर्टरियोल्स को बनाती है। अफिरेंट आर्टरियोल्स हमने देखा जो कि आपके आगे जाकर ग्लोमेरुलस को बनाएगी। ग्लोमेरुलस क्या है? टफ्ट ऑफ कैपिलरी, मतलब कि इसी अफेरेंट आर्टरियोल्स जो कि आगे जाके चार से पांच लार्ज कैपिलरीज में डिवाइड हो जाती है और उसको आप ग्लोमेरुलस कह देते हैं। तो यहाँ पर आपकी क्या आय बनी? अफेरेंट आर्टरियोल से बनी ग्लोमेरुलर कैपिलरीज, और ग्लोमेरुलस कैपिलरीज से फिर क्या बनेगा? आपकी अगली जो आपकी कैपिलरीज आती है या आर्टरियोल्स आती है वो है इफेरेंट आर्टरियोल्स जो कि ब्लड को लेकर जाएगी। ठीक है, इफेरेंट आर्टरियोल्स। तो वासा रेक्टा और पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज क्या है? वासा रेक्टा और पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज जो कि आपके लूप ऑफ हेनले के राउंड्स होती है। ठीक है, पेरिट्यूबुलर कैपिलरीज आपको कॉर्टिकल में दिखेगी और वासा रेक्टा आपको दिखेगी जक्स्टा मेडुलरी में। तो यहाँ से आपका ब्लड अब फिल्टर हो गया है, मीन्स यहाँ पर आपका ब्लड कौन सा था? ऑक्सीजनेटेड था, ऑक्सीजनेटेड था, बट उसमें क्या थे? बहुत सारे टॉक्सिक फॉर्म थे, वेस्ट प्रोडक्ट थे। बट यहाँ से जो ब्लड जाएगा वो होगा तो डीऑक्सीजनेटेड। यहाँ पर लिख सकते हैं हम डीऑक्सीजनेटेड।
बट वो क्या होगा, प्योर ब्लड होगा। प्योर ब्लड का मतलब ये नहीं है कि वो ऑक्सीजनेटेड है। प्योर ब्लड मतलब हम यहाँ पर लिख रहे हैं, उसका प्योर ब्लड का मतलब यहाँ पर है कि वो वेस्ट प्रोडक्ट से फ्री है, उसमें कोई भी टॉक्सिन्स नहीं प्रेजेंस है। तो यहाँ पर फिर से आप देखेंगे कि यहाँ पर आएगी आपकी पेरीट्यूबुलर वेन्यूल्स, फिर इंटरलॉब्यूलर आर्टरीज, और फिर नहीं नहीं ये सॉरी आर्टरीज यहाँ पर आ गया है। देखिए ये वेन है तो यहाँ पर क्या आएगा, वेन आएगा। ओके, यहाँ पर भी क्या आएगा, यहाँ पर आप थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, ये सारी है आपकी वेन। ओके, तो arcuate vein, interlobular vein, interlobar vein, segmental vein और रीनल वेन, और फिर आपके इंफीरियर वेना कावा पर वो चली जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप इसका उल्टा कर सकते हैं। पेरिट्यूबुलर वेन्यूल्स के बाद आ रहा है आपका इंटरलॉबुलर, तो इंटरलॉबुलर, आर्क्यूएट, इंटरलॉबर, सेगमेंटेड और फिर रीनल वेन। तो इसका यहाँ से जस्ट अपोजिट करना है, बस आपको यहाँ पर पेरिट्यूबुलर वेन्यूल्स ऐड करना है और इसमें आपके यहाँ पर ये दो आर्ट्रियोल्स ऐड हो जाएगी और ग्लोमेरुलर कैपिलरीज। तो इस तरीके से ब्लड जो है आपकी kidney के अंदर इंटर होता है, Nephron के पास पहुंचता है। इसकी सब ब्रांचेस जो है वो इतनी सारी होती है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको भी आप अच्छे से नोट कर लेना। अब Nephron के बारे में तो हमने पूरा कंप्लीट पढ़ लिया। आई होप Nephron के बारे में आपको समझ में आ गया होगा, सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। लास्ट हमारा जो पिछली क्लास में भी रिमेनिंग रह गया था वो है kidney के फंक्शंस जानना। वैसे तो अभी तक जो चीजें हमने समझी है उसमें आपको समझ में आ ही गया होगा कि kidney का Function क्या होता है, लेकिन फिर भी एक बार हम समझ लेते हैं कि kidney का Function होता है, सबसे पहला और मेन Function क्या होता है इसका, वेस्ट प्रोडक्ट को रिमूव करना। वेस्ट प्रोडक्ट रिमूवल, कौन से वेस्ट प्रोडक्ट जो कि मेटाबॉलिक एक्टिविटी के समय बन रहे हैं, कौन कौन से होते हैं, जैसे आप यहाँ पर लिख सकते हैं यूरिया, क्रिएटिनिन, नाइट्रोजनस प्रोडक्ट होते हैं, ये यूरिक एसिड, बिलीरुबिन, ये सभी वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं। तो इन सभी वेस्ट प्रोडक्ट को, ड्रग्स को, टॉक्सिन्स को हमारी बॉडी से रिमूव करना, ये आपकी kidney का सबसे मेन Function होता है। सेकंड आप यहाँ पर लिख सकते हैं वाटर बैलेंस मेंटेन करना। जब कभी आपने बहुत ज्यादा पानी पी लिया हो तो kidney क्या करती है, बार बार आप वॉशरूम जाते हैं, सुसु करने जाते हैं, पानी पीते रहते हैं बार बार, तो अगर बहुत ज्यादा पानी पी लिया तो हमारी kidney क्या करेगी, उस वाटर को यूरिन के थ्रू एक्सक्रीट आउट कर देगी। जब कभी अगर आपने व्रत रख लिया, पानी नहीं पिया बिल्कुल भी, व्रत निर्जला व्रत भी तो होता है, तो अगर आपने पानी नहीं पिया, करवा चौथ है, तो उस कंडीशन में क्या करेगी हमारी kidney जो है वो यूरिन का फॉर्मेशन कम कर देगी ताकि हमारे अंदर वाटर का सफिशिएंट मात्रा रहे। ठीक है, तो वाटर को बैलेंस करना आप लिख सकते हैं यहाँ पर एसिड बेस बैलेंस।
एसिड बेस बैलेंस, ठीक है। मान लो किसी को जैसे एसिडोसिस हो गया तो क्या करेगी, जो आपके कुछ एसिड फॉर्म होता है उस एसिड फॉर्म को यूरिन के थ्रू वो एक्सक्रीट आउट कर देती है ताकि वो एसिडोसिस से बच सके। तो एसिड बेस बैलेंस को मेंटेन रखना, ब्लड प्रेशर को भी रेगुलेट रखने का काम आपकी kidney का होता है। ब्लड प्रेशर रेगुलेट करने का काम भी आपकी kidney करती है। इसका काम आपका हिमेटोपोइटिक का भी होता है, हेमेटो हेमेटोपोइटिक Function भी होता है। अब हेमेटोपोइटिक Function में क्या है जी, ये आपका सिक्रीट करती है एक हार्मोन जिसको आप इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन। और ये इरिथ्रोपोइटिन हार्मोन किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? ये रिस्पॉन्सिबल होता है, नाम से समझ में आ रहा है भैया, एरिथ्रोपोइसिस। एरिथ्रोपोइसिस क्या है? आपके आरबीसी के फॉर्मेशन की प्रोसेस को एरिथ्रोपोइसिस कहा जाता है। ये स्टिमुलेट करता है आपके एरिथ्रोपोइसिस को। उसके अलावा हेमेटोपोइटिक में आप थ्रोम्बोपोइटिन भी लिख सकते हैं। थ्रोम्बोपोइटिन, थ्रोम्बो, थ्रोम्बो से आपको क्या याद आ रहा है? Thrombopoietin means thrombopoiesis, thrombocytes platelet का फॉर्मेशंस। तो थ्रोम्बोपोइटिन एक हार्मोन है जो कि kidney रिलीज करती है, एरिथ्रोपोइटिन एक हार्मोन है जो कि kidney रिलीज करती है और ये आपके हेमेटोपोइटिक Function के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। उसके अलावा आप यहाँ पर लिख सकते हैं इसका एंडोक्राइन Function भी लिख सकते हैं, एंडोक्राइन Function. एंडोक्राइन Function में ये हार्मोन का ही काम आ जाएगा। इसमें आप एक एक्स्ट्रा हार्मोन ऐड कर सकते हैं जिसके बारे में पहले भी हमने बात करी है, वो है रेनिन, जो कि आपके ब्लड प्रेशर को रेगुलेट करता है। ठीक है, तो रेनिन हो गया। आ, आ, उसके अलावा आप इसका एक Function और लिख सकते हैं, कैल्शियम के लेवल को रेगुलेट करना, कैल्शियम लेवल बैलेंस या रेगुलेट, क्योंकि ये क्या करता है, आपका जो विटामिन डी होता है उस विटामिन डी को एक्टिवेट करता है और विटामिन डी जरूरी होता है आपके कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए, इंटेस्टाइन से कैल्शियम को एब्जॉर्ब करने के लिए आपका विटामिन डी जरूरी होता है। ठीक है, फिर चलते हैं आपका नेक्स्ट एक Function और यहाँ पर आप ऐड कर लीजिए, इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस। ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट को भी बैलेंस करके रखती है, मेनली स्पेशली सोडियम। सोडियम जब कभी ऑस्मोलिटी बढ़ जाती है तो ये सोडियम को लेवल को कम कर देगी, एक्सक्रीट आउट करेगी, और अगर ऑस्मोलिटी कम हो रही है तो सोडियम के लेवल को बढ़ा देगी, मतलब कि रिटेन कर लेगी। ठीक है, समझ में आया? तो ये है आपकी kidney के मेन मेन Function जो कि हमने आज की क्लास में कवर किए। और यहाँ पर आपका Nephron का स्ट्रक्चर खत्म होता है, kidney के बारे में हमने समझ लिया, kidney का एनाटॉमिकल स्ट्रक्चर भी हमने समझ लिया कि कैसे आपका ब्लड जो है वो kidney के अंदर इंटर होता है, Nephron कैसे उसको फिल्टर करता है और कहाँ पहुंचता है, कलेक्टिंग डक्ट से होते हुए यूरेटर, यूरिनरी ब्लैडर, यूरेथ्रा और देन एक्सक्रीट आउट हो जाता है। सो आज की क्लास हमारी यहीं पर खत्म होती है। बस लास्ट बचेगा आपका कि यूरिन का फॉर्मेशन होता कैसे है, कैसे एब्जॉर्प्शन होता है, तो ये प्रोसेस आप नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे। तो आई होप आज की क्लास आपको समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले क्लास में अगले टॉपिक के साथ। Thank you.